बज के 50 मिनट पर सीमा से तकरीबन 8 किलोमीटर पीछे, 8 से 10 किलोमीटर पीछे इस लोकेशन पर हमारे सीमा सुरक्षा बल के बहादुर जवानों ने नाका और एम्बुश लगाए हुए थे। और जब बॉर्डर पर तैनात जवानों ने ड्रोन की आवाज़ सुनी तो यहाँ पर लोग जो हमारे तैनात थे उन्हें एकदम अलर्ट कर दिया और यहाँ तैनात जवानों ने उस ड्रोन की आवाज़ सुनी। जो ही ड्रोन की आवाज़ सुनी, जवानों ने उस पर तुरंत फायर करा और फायर करने के साथ ही जवानों को ऐसा आभास हुआ कि कोई चीज़ आसमान से नीचे गिराई गई हुई है। हमारे यहाँ पर 4 से 5 अलग अलग पॉइंट पर नाके लगे हुए थे और तुरंत पूरे इलाके को घेर लिया गया और जवानों ने बड़ी सजगता, कर्तव्य परायणता दिखाते हुए जब सर्च करी तो एक लकड़ी का पूरा पैकेट मिला और पैकेट को जब खोला गया तो उसमें 4 चाइनीज पिस्टल, 8 मैगजीन और 47 9 mm के राउंड मिले। ये चारों पिस्टल चाइना मेड थे और ऐसा प्रतीत होता है कि चूंकि गणतंत्र दिवस आ रही है, गणतंत्र दिवस का पावन दिन आ रहा है, तो पाकिस्तान की तरफ से कोई खुराफात करने के लिए, कोई बड़ी घटना को वारदात देने के लिए इस तरह से हथियार इस इलाके में भेजे जा रहे हैं। पर सीमा सुरक्षा बल के जवान बहुत चौकस हैं, बहुत सजग हैं और बहुत बहादुरी से इतने कठोर मौसम में कल रात को पूरे इलाके में धुंध छाई हुई थी और इलाके को देखना भी बहुत मुश्किल था। तो सीमा सुरक्षा बल पूरी ताकत के साथ दुश्मन के जो भी नापाक इरादे हैं उनको लगातार नाकामयाब करती रही है और इसी तरह से आगे भविष्य में भी करती रहेगी। Thank you. जय हिंद। एक ड्रोन की आने की खबर थी। सीमा सुरक्षा बल ने बॉर्डर पर और इसके साथ साथ ही पीछे के इलाके में भारी मात्रा में जवानों को तैनात कर रखा था।